हेलो दोस्तों कैसे हो आप चानके निती यूटूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागता है तो दोस्तों हम करें जैस के इंपोर्टेंट क्वेशन वन लाइनर पर्षन है आपके सभी कंप्रिटिटिव एक्जाम में काम आएंगे तो लाश्ट तक वीडियो देख प्रिक्षाओं में पूछे भी गई है और नेक्स्ट एक्जाम के लिए भी काफी फाइदेमंद क्वेशन है तो लाश्ट तक वीडियो देखी है ज्यादा इस ज्यादा सेर करें अगर आप फस्टाइम चैनल पर आएं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा वीड देखी कार्यात्मक यूनिट ठीक है नाइकिक परशन अच्छी तरीके से पड़ेंगे तो आपको लंबे समित दुबारा वीडियो देखने की जूर्त नहीं वैसे याद रहेंगे ठीक है किसकी कुन स्किरिया के काण मानुसरीर में मिक्सीडीमा होता है तो ये आउट्टू गरंती का दुसरा नाम बताओ पूछा जाता है तो थायराइड गरंती क्या है आउट्टू गरंती का दुसरा नाम है ठीक है ना आउट्टू गरंती का दुसरा नाम थायराइड गरंती ठीक है तो ये किसकी कुन स्किरिया के काण मानुसरीर में मिक्सीडीमा पैदा होता है तो यह आउट टू ग्रंती के काण होता है ठीक है तो next question है important person है सभी चाहे आप किसी भी exam की त्यारी करें यहां से आप सी question जरूर पूछ सकते तो next question दिया है मानु सरीर के बीतर खून किसकी उपस्ति के काण नहीं जमता important person है ध्यान से देखना मानु सरीर के बीतर ठीक है ना जो मानु का सरीर के बीतर किसकी मोजूदगी के काण खून है जो बल्ड है ठीक है ना जो रूदीर है वो जम नहीं पाता तो यह जम नहीं पाता दोस्तो इपेरियन के काण किसके काण इपेरियन के काण ठीक है न मानो शरीर के बीतर कुन किसकी मोजुदगी यानि किसकी उपस्तिति के काण नहीं जम पाता ठीक है ना रहनी पाता ये इपेरियन के काण नहीं जम पाता ठीक है तो next question है important question है सभी तो next दिया इसमें, रूधीर के पलाजमा में किसकी दुआरा जो antibody वो बनती है निर्मित होती है, तो antibody किसके अंदर बनेगी रूधीर के पलाजमा में? यह बनेगी lymphocyte के अंदर, किसके अंदर lymphocyte के अंदर बनेगी? ठीक है न किसके द्वारा रूदीर के पलाजमा में किसके द्वारा एंटिवोडी निर्मित होती है तो ये लिंफोसाइड के द्वारा निर्मित होती है ठीक है तो नेश्ट दिया दोस्तो क्वेस्टन एंटिजन का दूसरा नाम क्या है पर्तिजन क्या नाम है पर्तिजन या अंडिजन एक ऐसा पदारत है जो पर्ती रख्षी के निर्मान को क्या करता है बडावा देता है किस के निर्मान को पर्ती रख्षी के निर्मान को बडावा देता है ठीक है न तो next दिया है together Iodine мон inquat बताओ कई बार exam में पूछा गया to आर्मोन बताईए तो यह है थायरोक्सिन आर्मोन क्या है थायरोक्सिन आर्मोन तो नेक्स्ट दिया दोस्तों मानों के स्वेत्रक्तकणों यानि स्वेत्रक्तकणों का नाम क्या है डबल वीसी ठीक है डबल वीसी भी वोलते हैं स्वेत्रक्तकणों को ठीक है स्वेत्रक्तकणो तो next है अपहोन का प्रयोग किस किरिया को पूरा करने के लिए होता है important person है ध्यान से देखना अपहोन का प्रयोग किस किरिया को पूरा करने के लिए किया जाता है यानि किस किरिया को किस काम को पूरा करने के लिए होता है तो यह होता वरक के लिए ठीक है, वरक के लिए अपन का प्रयोग किया जाता है, तो next दिया है, सवेधन के लिए एक मैतपुन है, तो क्या है सवेधन के लिए मैतपुन, सवेधन के लिए मैतपुन है, शरीर के ताब मान के वी निंतरित करने के लिए, ठीक है, सवेधन किस के के लिए स्वेधन के लिए मैतपुन है ठीक है ना स्वेधन किसके लिए मैतपुन है ठीक है तो स्वेधन किसके लिए मैतपुन है शरीर के ताप मान के वीनिंतरित करने के लिए किसके लिए स्वेधन किसके लिए मैतपुन है शरीर के ताप मान के वीनिंतरित करने के लिए तो next है समानेत या निशेचन होता है तो समानेत या निशेचन किसके अंदर होता है गरबास्य के अंदर ठीक है ये person भी पूछा जाता है निशेचन किसके अंदर होता है गरबास्य में होता है ठीक है तो next question दिया दोस्तो मानु सरीर में रक्त चाप निंतरित होता है तो जो मा दिया दोस्तो जीवन रक्षक आर्मोन किस गरंती से स्त्रावित होता है ठीक है ना जीवन की रक्षा करने वाला हार्मोन किस गरंती से पैदा होता है किस गरंती से स्त्रावित होता है तो यह एड्रेनल गरंती से स्त्रावित होता है ठीक है जीवन रक्षक आर्मोन किस गरंती को master गरंती कहा जाता है important person है कई बार पूछा भी गया है आता भी हो गया ये person तो मानुश्री के किस गरंती को master गरंती कहते हैं तो ये बोलते है puse गरंती को master गरंती ठीक है puse गरंती को क्या कहा जाता है master गरंती भी कहा जाता है तो next है मनुश्य के स्रीर की सबसे चोटी ग्रंती बताओ ये भी important person है मनुष्य की सबसे चोटी ग्रंती कौन सी है PTU3 ग्रंती ठीक है PTU3 ग्रंती मानों की स्रीर की सबसे चोटी ग्रंती है ठीक है तो next question है दोस्तो important person है ज्यान से देखना गरवास्य में ठीक है जो गरबास्य है उसके अंदर शिसू के विकास की जानकारी है तो किसका प्रियोग किया जाता है ठीक है ना अगर हमें गरबास्य के अंदर शिसू के विकास की जानकारी लेनी है इन्फरोमेसल लेनी है ठीक है ना कि बच्ची का विकास अच्छी तरिक्की से हो रहा है या नहीं ह गरबास्ची के अंदर अगर हमें यह पता लगाना है तो किस किस आयता लेंगे किसका प्रयोग किया जाएगा अल्ट्रा साउंड का ठीक है ना किसका प्रयोग किया जाएगा अल्ट्रा साउंड का प्रयोग किया जाएगा गरबास्ची में सिसु के विकास की जानकारी के खाद्य की पूर्ति की जाती है याने उसको खाना किस की जरी पहुंचाया जाएगा ठीक है ना बुरण के विकास के लिए स्टार्टिंग में ठीक है बुरण के विकास के लिए किस अंग के द्वारा खाद्य की पूर्ति की जाती है तो किस अंग के द्वारा खाद्य की पूर डंसन के दुवरा ठीक है तो next है दोस्तों question इस त्रियों की नस्बंदी को कहा जाता है तो इस त्रियों की नस्बंदी को क्या बोला जाता है क्या का जाता है ट्यूबे कटोमी क्या बोलते हैं इस त्रियों की नस्बंदी को क्या का जाता है ट्यूबे कटोमी ठीक है इस त्रि लगाई जाती है इंपोर्टेंट प्रसे ने पूछ सकते हैं जो गाए और बैस के थन होते हैं उनके अंदर जो दूद होता है उस दूद को उतारने के लिए किस आर्मों की सुई का प्रियोग किया जाता है तो किस आर्मों की सुई का प्रियोग किया जाएगा तो ये प्रियो अर्मोन की सुई का प्रियोग किया जाता है ठीक है तो नेक्स्ट है थाइराइट ग्रंती ठीक है थाइराइट ग्रंती से थाइरोक्सिन स्त्रावित करने के लिए उतेजित करने वाला अंत्स्त्रावित अर्मोन कौन सा है important है ये भी TSH hormone है कौनसा hormone है TSH छिक है thyreit गृति होती है जो thyreit गृति से thyroxyn स्त्रावित करने के लिए उतेजित करने वाला अंत्रावित hormone कौनसा है TSCH तो next दिया है myoglobin तो myoglobin में कौनसी दातू होती है कौनसी दातू होती है talented और कुन के अंदर कौन सी दातु पाई जाती है लोगा ठीक है मायोगलोबिन में कौन सी दातु होती है तामभा तो नेश्ट है एक व्यासिक पुरस के लिए समयने इमोगलोबिन मातरा परती 10 mm रखते है ठीक है न 10 ml रखते तो ये 5 gm हो जाएगी ठीक है एक व्यासिक एक का मान बताओ तो ये कितना है 90 degree celsius कितना दोस्तों सोरी 9 degree celsius ठीक है न 9 degree celsius मानुशरीर का समयने ताप मान है ठीक है तो next question है किस साररिक प्रक्रम से प्रोथो बीन क्या समन्द है तो किस साररिक प्रक्रम से प्रोथो बीन का समन्द रहेगा तो ये रहेगा दोस्तों प्रोथो बीन है प्रोथो बीन का समन्द रहेगा रक्त जमाव से ठीक है जो रक्त इकठा होता है उससे समन्द रहेगा प्रोथो बीन का समन्द ठीक है सार वो बताइएगा तो दोस्तों कुछ वीडियो के अंदर तरोट कम्या रहती है तो भी कमेंट बक्स के अंदर नोट कराते रहिए गा ताकि हम नेश्ट वीडियो में अच्छी तरीक्के से सुधार करके आपको नेश्ट वीडियो देशके तो ज्यादा इस्यादा प्लीज वी वाचिन झेहिन जब आपार।